नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोग का। दोस्तों बिहार दरोगा मेंस का सेट आप सभी लोग का डेली बेस पे कराया जा रहा है और अभी देखा जाए तो आपका न्यू सेट अभी स्टार्ट कर दिया गया है और एक सेट इसमें का ऑलरेडी आपका अपलोड कर दिया गया है। यह आपका प्लेटफार्म यानी रुक्मिणी प्रकाशन का वॉल्यूम वन है जो कि आपका मुख्य परीक्षा का सेट होने वाला है। इसमें आपका टोटल सैंतीस सेट दिया गया है, जिसमें से आपका सत्रह सेट आपका हिंदी का है, सत्रह सेट आपका gk का है और तीन सेट आपका जो है प्रीवियस ईयर का है। ठीक है, तो आज हम देखेंगे सेट नंबर टू देखेंगे। इसके पहले का सेट नंबर वन अपलोड कर दिया गया है, सभी का प्लेलिस्ट बना दिया गया है, वहां से आप जाकर के रिवीजन कर पाएंगे। और रही बात इसका pdf को बहुत लोग बोल रहे थे, देखिए pdf का जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, pdf पूरा डाउनलोड कर पाएंगे। यानी इस बुक का इसमें आप देख पाएंगे, मैं आपको जूम आउट करके दिखा रहा हूँ, इस तरीके से आपको pdf मिलेगा, पूरा आपको pdf जो है डिटेल के साथ मिलेगा। जैसे जिस तरीके से आपका यहाँ पेपर वन पेपर टू होगा, आप डिटेल में आपको दिखा रहा हूँ। देखिए आपका यहाँ से यहाँ से आपको देखिए आंसर मिल जाएगा, फिर आपका यहाँ पे डिटेल मिल जाएगा एकदम अच्छे क्वालिटी में, और इसको आप अच्छे से रिवीजन कर पाएंगे। ठीक है, तो इसको आप डाउनलोड कीजिए, रिवीजन कीजिए। याद रखिएगा कि बिहार दरोगा मेंस में इतना ज़्यादा कंपटीशन है कि आपको अच्छा से रिवीजन करना पड़ेगा और एक एक डाउट को क्लियर करते रहना होगा, तभी आप यहाँ पे मेंस निकाल पाएंगे। तो सभी लोग डाउनलोड कर रहे हैं तो आप भी डाउनलोड कीजिए, किसी से पीछे नहीं रहिएगा, क्योंकि रिवीजन करेंगे तब कि आपका स्कोर अच्छा खासा आएगा। तो चलिए आज का पहला प्रश्न क्या है देख लेते हैं। चलिए आज का पहला प्रश्न है कि संसदात्मक यानी संसदात्मक सरकार में कार्यपालिका अपने समस्त कार्यों तथा नीतियों के लिए उत्तरदायी होती है। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए, विधायिका के प्रति। याद रखिएगा सरकार के तीन अंग होते हैं, एक आपका विधायिका होता है, एक आपका कार्यपालिका होता है, तीसरा आपका यहाँ पे न्यायपालिका होता है। संसदात्मक शासन प्रणाली में राष्ट्र अध्यक्ष यानी राष्ट्र राष्ट्रपति नाम मात्र के प्रमुख होते हैं। तो आप इस पॉइंट को अच्छे से याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू देखेंगे। बोला गया कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना को कितनी बार संशोधित किया गया है, कितनी बार संशोधन किया गया है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए, एक बार आपका यहाँ पे संशोधन किया गया। कब किया गया है? तो प्रस्तावना में बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम जो कि उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा यह संशोधन किया गया है। इस संशोधन द्वारा प्रस्तावना में समाजवाद, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता शब्द को जोड़ा गया है। तो आप इस पॉइंट को अच्छे से नोट डाउन कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार केवल राज्यसभा को प्राप्त है? कौन सा अधिकार है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, नई अखिल भारतीय सेवाओं को निर्मित करने की संस्तुति करना, यानी जो सी है इसका सही आंसर हो जाएगा। याद रखिएगा संविधान के अनुच्छेद तीन सौ बारह के तहत यदि राज्यसभा दो बटा तीन बहुमत से किसी नई अखिल भारतीय सेवा के सृजन का प्रस्ताव पारित कर दे तो संसद विधि द्वारा नई अखिल भारतीय सेवा का गठन कर सकता है। तो याद रखिएगा। चलिए आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर फोर। बोला गया है कि राज्य संघों का संघ है, कौन सी राजनीतिक विचारधारा इस वक्तव्य का समर्थन करती है?
तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन ए बहुलवाद। बहुलवाद यानी ए आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव। बोला गया है कि निम्नांकित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? सही सुमेलित नहीं है। तो इसमें देखा है तो आपका जॉन रस्किन, जो आपका रस्किन है ये आपका अनटू दिस लास्ट सही है। आपका जियोवन्नी सर्टोरी जो आपका है डेमोक्रेट थ्योरी भी आपका सही है। पामर एंड पर्किंस ये आपका इंटरनेशनल रिलेशंस जो भी आपका सही है। लेकिन आपका Jawaharlal Nehru wheel of history ये आपका गलत है। जवाहर नेहरू, जवाहर जो आपका जवाहरलाल नेहरू है ये आपका गलत होता है। तो इसके द्वारा देखा जाए तो हिंदुस्तान की कहानी, भारत की खोज, यानी इसमें आपका इन्हीं के द्वारा ये खोजा गया है। तो आप इसको अच्छे से याद रखिएगा। चलिए आगे देखते हैं अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर सिक्स। बोला गया है कि निम्नांकित में से कौन सा तत्व संघीय व्यवस्था का नहीं है? संघीय व्यवस्था का नहीं है। तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी प्रतिबद्ध नौकरशाही। देखिए भारतीय संविधान में संघीय प्रणाली कनाडा के संविधान से लिया गया है, जो कि अपनाया गया, आपको पता ही होगा। भारतीय संविधान में कहीं भी संघीय शब्द का प्रयोग यहाँ पे नहीं देखने को मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन। बोला गया कि डॉक्टर अंबेडकर ने भारतीय संविधान के किस प्रावधान को संविधान की आत्मा कहा था? संविधान की आत्मा कहा था। तो याद रखिएगा इसका सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी, संवैधानिक उपचारों का अधिकार अनुच्छेद बत्तीस। संवैधानिक उपचारों का जो आपका अधिकार है अनुच्छेद बत्तीस को कहा गया है। देखिए अनुच्छेद बत्तीस संवैधानिक उपचारों का अधिकार प्रदान करती है जो मूल अधिकारों को वास्तविक बनाती है। यह अधिकार सभी नागरिकों को मौलिक अधिकार के हनन की अवस्था में सीधा सर्वोच्च न्यायालय में वाद दायर करने का अधिकार प्रदान करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट। बोला गया है कि निम्न में से संविधान के द्वारा क्या सुनिश्चित किया जाता है? क्या सुनिश्चित किया जाता है? चलिए बताइएगा इसका सही आंसर क्या होगा। तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी उपरोक्त तो सभी हो जाएगा। देखिए कार्यपालिका की शक्ति हो जाएगा, शासक एवं शक्तियों, यानी फिर से पढ़ लेते हैं, शासक एवं शासित के बीच संबंध, सरकार के विभिन्न संस्थाओं के बीच संबंध, उनकी संरचना एवं संगठन। तो इस प्रकार से जो इसका आंसर है डी सही आंसर हो जाएगा सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन की भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाओं का उल्लेख है? तो आई थिंक सभी को पता ही होगा, जो कि बाईस भाषा का यहाँ पे उल्लेख किया गया है। देखिए आठवीं अनुसूची में मूलतः देखा है तो कुल चौदह भाषा था, ठीक है। उसके बाद फिर इक्कीसवां संविधान संशोधन हुआ था, कब हुआ था? तो ये आपका उन्नीस सौ सड़सठ में किया गया था। और उस टाइम जब ये संशोधन किया गया था तो देखा है तो आठवीं अनुसूची में सिंधी को पंद्रहवें भाषा के रूप में जोड़ा गया था। फिर इकहत्तरवां संविधान संशोधन किया गया था उन्नीस सौ बानवे में, उस टाइम नेपाली, मणिपुरी एवं कोंकणी को शामिल किया गया था। उसके बाद बानवे यानी नाइन्टी टूवां संविधान संशोधन किया गया था दो हज़ार तीन में। उसके बाद इसमें मैथिली, बोडो, डोंगरी एवं संथाली चार भाषाओं को यहाँ पे मिलाया गया था, तभी यहाँ पे जाके दिखाया था तो बाईस भाषा हुआ था। तो पहले आपका चौदह भाषा था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य का उल्लेख किस अनुच्छेद में किया गया है? ये कौन से अनुच्छेद में किया गया है? तो आप सब लोग याद रखिएगा, सी हो जाएगा अनुच्छेद इक्यावन ए, यानी ए आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित नीति निर्देशक सिद्धांतों में से कौन सा एक भारतीय संविधान में मूलतः नहीं था? भारतीय संविधान में मूलतः नहीं था, तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, निःशुल्क कानूनी सहायता। निःशुल्क कानूनी सहायता। देखिए, समान न्याय और निःशुल्क विधिक सहायता का प्रावधान जो है भारतीय संविधान के अनुच्छेद उनतालीस के क में वर्णित है, तो आप सभी लोग याद रखिएगा। आगे देखेंगे, अगला प्रश्न है कि चौहत्तरवां संविधान संशोधन के अनुसार संविधान में स्थानीय शहरी निकाय के प्रशासन के लिए कौन सी अनुसूची जोड़ी गई है? कौन सी अनुसूची है जो कि आपका यहाँ पे जोड़ा गया है? तो ये आपका हो जाएगा अनुसूची बारह, यानी ऑप्शन डी, याद रखिएगा। देखिए, चौहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे द्वारा शहरी स्थानीय स्वशासन को संवैधानिक दर्जा दिया गया था, तो आप इसको अच्छे से याद रखिएगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? कौन सा एक इसमें आपका सुमेलित नहीं है? तो तेरह का देखा जाए तो आपका संविधान का बयालीसवां संशोधन मौलिक कर्तव्य सही है। संविधान का बावनवां संशोधन या आपका दल बदल, जो आपका दल बदल निरोधक कानून सही है। संविधान का तिहत्तरवां संशोधन आपका पंचायती राज सही है, लेकिन जो आपका चौहत्तरवां सॉरी चौरासीवां संशोधन है ये आपका केंद्र राज्य संबंध ये आपका गलत हो जाता है। देखिए, आप इसको अच्छे से याद रखिएगा। जो आपका चौरासीवां संविधान संशोधन अधिनियम 2001 के द्वारा लोकसभा तथा राज्य लोकसभा तथा विधानसभाओं की सीटों की संख्या में वर्ष 2026 तक कोई परिवर्तन नहीं करने का प्रावधान किसमें है? तो चौरासीवां में है। तो ऑप्शन जो डी है यही आपका गलत हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय संसद का स्थायी सदन कौन सा है? तो स्थायी सदन कौन सा है? तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन बी राज्यसभा। राज्यसभा एक आपका स्थायी सदन है, उस सदन भी इसको बोला जाता है, तो आप इसको अच्छे से याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सुमेलित है, यानी कौन सा इसमें आपका सही मेल खाता है? तो आपका देखा है तो ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी तहजीब उल अखलाक जो है आपका sir Syed Ahmad Khan, option C सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसने आर्यों के आदि देख आर्यों के आदि देश के बारे में लिखा था? आर्यों के आदि देश के बारे में लिखा था, तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी, राइट आंसर हो जाएगा बाल गंगाधर तिलक। बाल गंगाधर तिलक ने ऋग्वेद में उल्लिखित दीर्घ, अहोरात्र, प्रलंबित, उषा आदि के आधार पर आर्यों की मूलभूति मूलभूति को ध्रुव प्रदेश के रूप में स्वीकार किया था, तो आप इसको अच्छे से याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सत्रह, बोला गया है कि मलुक दास एक संत कवि थे, कहाँ के? तो ये कहाँ के थे? तो ये आपका कड़ा के थे, यानी ऑप्शन डी हो जाएगा।
अगला प्रश्न है कि शेख निजामुद्दीन औलिया शिष्य थे किसके? शेख निजामुद्दीन औलिया जो थे ये किसके शिष्य थे? तो ये बाबा फरीद के थे, यानी ऑप्शन जो सी है इसका सही आंसर हो जाएगा। निजामुद्दीन औलिया एवं उनके पीर गुरु बाबा फरीद चिश्ती सिलसिला के प्रसिद्ध सूफी संत थे। तो आप ये भी याद रखिएगा कि किस सूफी संत थे, तो चिश्ती सिलसिला के प्रसिद्ध सूफी संत से। अगला प्रश्न है कि महात्मा गांधी के डांडी मार्च के संबंध में कौन सा कथन जो है आपका असत्य है, यानी गलत कौन सा है? तो अगर हम गलत की बात करें तो सबसे पहले हम ये देखेंगे कि यह साबरमती आश्रम से प्रारंभ हुआ था, सही है। समुद्र किनारे के डांडी गांव में इसका अंत हुआ था, ये भी आपका सही है। महात्मा गांधी ने समुद्र किनारे नमक बनाया था, ये आपका गलत है, नमक उन्होंने नहीं बनाया था। और जो आपका डी बोला गया यह पूर्ण रूप से पैदल यात्रा किया गया था, तो ये भी आपका सही है। तो सी आपका यहाँ पे गलत हो जाएगा, असत्य हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, बोला गया जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति आरंभ हुई तो उस टाइम गवर्नर जनरल कौन था? तो उस टाइम जनरल गवर्नर कौन था? तो आप सभी लोग याद रखिएगा, उत्तर आपका हो जाएगा लॉर्ड कैनिंग। लॉर्ड कैनिंग यानी ऑप्शन बी। देखिए अठारह सौ सत्तावन क्रांति की औपचारिक शुरुआत जो है 10 मई अठारह सौ सत्तावन को उत्तर प्रदेश के मेरठ जिले में हुआ था। और देखा जाए तो इसका ये भी पूछा जाता है कि इसका प्रतीक चिन्ह क्या था, तो कमल का फूल एवं रोटी था। तो आप इसको अच्छे से याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भीम बेटका भीम बेटका की खोज हुआ था कब? तो यह आपका हुआ था उन्नीस सौ सत्तावन में। उन्नीस सौ सत्तावन यानी ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि महात्मा गांधी ने लॉर्ड इरविन को लिखे अपने पत्र में कितनी मांगे की थी, जिनमें से कुछ को गांधी इरविन समझौता के रूप में स्वीकार किया गया था? तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी ग्यारह। ग्यारह आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसने सत्याग्रह शब्द को गढ़ा है? सत्याग्रह शब्द को गढ़ा है तो आपको पता ही होगा ये किसके द्वारा गढ़ा गया है। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा 23 का ऑप्शन बी महात्मा गांधी जी। महात्मा गांधी जी, देखिए गांधी जी ने 11 सितंबर 1906 को पहली बार सत्याग्रह शब्द का इस्तेमाल किया था और गांधी जी ने भारत में पहला सत्याग्रह 1917 में चंपारण में शुरू भी किया था। तो आप दोनों पॉइंट को याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कि उस स्थल का नाम बताइए जहां से प्राचीनतम स्थायी जीवन के प्रमाण मिले हैं। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी मेहरगढ़। मेहरगढ़ आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए नवपाषाण काल में सर्वप्रथम मेहरगढ़ से कृषि का साक्ष्य प्राप्त हुआ है और कृषि की खोज के साथ ही लोगों के जीवन में स्थायित्व आया। इसी कारणवश नवपाषाण काल को क्रांति के रूप में भी देखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मीमांसा दर्शन के अनुसार मोक्ष की प्राप्ति किसके द्वारा संभव है? मोक्ष की प्राप्ति तो ये आपका हो जाएगा कर्म के द्वारा, कर्म के द्वारा यानी ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लॉर्ड कॉर्नवालिस का स्थायी बंदोबस्त लागू किया गया था, तो ये आपका लागू किया गया था सन सत्रह सौ तिरानवे में।
सत्रह सौ तिरानवे आपका सही आंसर हो जाएगा। यह व्यवस्था बंगाल, बिहार, उड़ीसा, उत्तरी कर्नाटक एवं बनारस के क्षेत्रों में लागू किया गया था। चलिए आगे देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। अगला प्रश्न है कि उस भाषा का नाम बताइए जिसे मध्यकालीन भारत में शिविर भाषा के नाम से जाना जाता था। शिविर भाषा के नाम से जाना जाता है तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन डी उर्दू, यानी डी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कि बंगाल की निम्नलिखित फैक्ट्रियों में से एक जो पुर्तगालियों द्वारा स्थापित की गई थी वह कौन थी? वह कौन थी? तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन सी हुगली। हुगली आपका यहाँ पर था, तो याद रखिएगा। देखिए पुर्तगालियों ने अकबर के समय हुगली में फैक्ट्री की यानी फैक्ट्री खोला तथा शाहजहां के समय सूरत के पास बंडेल में फैक्ट्री वहाँ पर भी खोला था, तो आप इसको अच्छे से याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के निम्न में से सुमेलित क्रम के हिसाब से आपको बताना है कौन सुमेलित है। तो 29 का देख लेते हैं, आपका उत्तर हो जाएगा बीज तिलक केसरी, यानी केसरी का देखा है तो आपका बीज तिलक केसरी के नाम से जानते हैं, तो आपका मतलब केसरी का स्थापना किया गया था। यहाँ पे एक केसरी के नाम से पत्रिका था, तो बाल गंगाधर तिलक के द्वारा ही निकाला गया था। तो इस प्रकार से आपका 29 का देखा जाए तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के उन्नीस सौ उनतीस में नागपुर में संपन्न all India trade union Congress की अध्यक्षता किसने की थी? तो ये आपका किया गया था जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा, यानी ये आपका सही आंसर हो जाएगा। ये कब किया गया था? तो उन्नीस सौ उनतीस में किया गया था, तो आप ये भी याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्न में से अकबर के दरबार के मुख्य चित्रकार कौन थे? अकबर के दरबार के मुख्य चित्रकार कौन थे? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा दसवंत, दसवंत यानी ऑप्शन सी। मीर सैयद अली फारस का रहने वाला था जो हुमायूं के साथ भारत आया था, हुमायूं के साथ भारत आया था। तो मीर सैयद, मीर सैयद अली के बारे में भी आप सभी लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित है, यानी इसमें आपका सही पूछा गया है, तो देख लेते हैं बत्तीस का भी है। तो आपका हो जाएगा उन्नीस सौ इकतीस राजगुरु को फांसी दिया गया था। उन्नीस सौ इकतीस देखा जाए तो राजगुरु के यहाँ पे फांसी दिया गया था, जो कि आपका यहाँ पे सही है। और बात करेंगे आपका यहाँ पे आगे उन्नीस सौ चालीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन रामगढ़, यानी देखा जाए तो आपका यहाँ पे उन्नीस सौ चालीस में रामगढ़ का अधिवेशन हुआ था। और आगे क्या आपका यहाँ पे दिया गया है उसको भी हम देख ही लेते हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, बोला गया कि दो इलेक्ट्रॉनों जो कि एक ही कक्षक में है, इसमें अंतर किसके द्वारा किया जा सकता है? इसमें जो अंतर है आपका प्र यानी प्रच प्रचक्रकण प्रचक्रण क्वांटम संख्या हो जाएगा, इसका आंसर बी हो जाएगा। क्या याद रखिएगा, प्रचक्रण आपका यहाँ पे दिया गया है, आपका क्वांटम संख्या दिया गया है, बी इसका आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा सम इलेक्ट्रॉनिक्स है?
इनमें से पूछा गया कौन सा सम इलेक्ट्रॉनिक्स है, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा चौंतीस का ऑप्शन सी, यानी इसका सी सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। अगला प्रश्न है कि निम्न यौगिकों में से किसका जलीय विलयन विद्युत धारा का सबसे अच्छा सुचालक है? विद्युत धारा का सबसे अच्छा सुचालक है, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा हाइड्रोक्लोरिक अम्ल H C L, C B इसका आंसर हो जाएगा थर्टी फाइव का, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा एक यौगिक पैराक्साइड है, क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी, क्या हो जाएगा? बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर हम देखेंगे थर्टी सेवन। बोला गया है कि निम्न में से कौन सी एक गैर अपचायक शुगर है? अपचायक शुगर है, तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन बी सुक्रोज। सुक्रोज यह ग्लूकोज एवं फ्रक्टोज के मिलने से बनते हैं, तो याद रखिएगा बी हो जाएगा सुक्रोज। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्राकृतिक रबर में, प्राकृतिक रबर में देखा जाए तो सभी यहाँ पे शीर्ष विन्यास होता है, तो इसका आंसर आपका सी ही होगा। अगला प्रश्न है कृत्रिम मधुरक जो केवल ठंडी परिस्थितियों में ही स्थायी है, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी देखा जाए तो एस्पार्टेम हो जाएगा, जो कि सी इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस एक प्रक्रिया में, याद रखिएगा बोला गया है कि निम्नलिखित में से किस एक प्रक्रिया में किस निकाय द्वारा न तो ऊष्मा का अवशोषण होता है और न ही ऊष्मा विमुक्त होती है, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी एडियाबैटिक रुद्रोष्ट हो यानी रुद्धोष्म हो जाएगा, यानी जो बी है इसका सही आंसर आपका सी हो जाएगा। इसमें आपका दिया गया है, आगे पढ़ लेते हैं इसके बारे में क्या आपका बताया गया है। इसमें आपका बोला गया है कि समतापी प्रक्रिया में तापमान नियत रहता है, ठीक है, समतापी प्रक्रिया में तापमान जो है आपका यहाँ पे नियत रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, देख लेते हैं इसके आगे क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू देखेंगे हम। बोला गया कि एक एक सेकंड, ये वाला क्वेश्चन छूट गया है। फोर्टी वन देखेंगे, एक तार का प्रतिरोध चार आपका है, इसकी यानी इसको खींचकर इसकी लंबाई को दोगुना कर दिया जाए तो इसके नए तार का प्रतिरोध पूछा गया है। तो प्रतिरोध के बारे में आपको बताना है कितना प्रतिरोध होगा, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा फोर्टी वन का ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक विशेष लौह तार का वैद्युत प्रतिरोध आर है, इसकी यानी इसकी लंबाई तथा त्रिज्या दोनों दोगुना कर दे तो क्या होगा, दोनों दोगुना कर दिया जाए तो क्या होगा, तो आप सभी लोग याद रखिएगा प्रतिरोध मान आधा हो जाएगा और विशिष्ट प्रतिरोध मान अपरिवर्तित रहेगा, तो ए जो है आपका यही आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, बोला गया किसकी चुंबकीय प्रवृत्ति ताप पर निर्भर नहीं करती है, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए प्रतिचुंबकीय, प्रतिचुंबकीय। नेक्स्ट क्वेश्चन के दिए गए नीचे दिए गए विकल्पों में से किसका उपयोग एक संचरित विद्युत चुंबकीय तरंग उत्पन्न करने में किया जा सकता है? तो 44 का अगर हम देखा जाए तो ये आपका हो जाएगा कोई त्वरित आवेश, कोई त्वरित आवेश यानी ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पूर्ण आंतरिक परावर्तन में जब संपर्क के माध्यमों के युगल के लिए आयतन कोण क्रांतिक कोण के बराबर होता है तो अपवर्तन कोण कितना होगा? अपवर्तन कोण पूछा गया है तो आप सभी लोग नोट डाउन कर सकते हैं, 90 डिग्री का होगा, ए इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण नहीं होता है? पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण नहीं होता है तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी, किसी तालाब के वास्तविक और आभासी गहराई में अंतर, यानी जो बी है इसकी आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं अगला प्रश्न क्या है कि परमाणुओं के बोर मॉडल के अनुसार, परमाणुओं के बोर मॉडल के अनुसार पूछा गया है तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी। कल्पना की जाती है कि इलेक्ट्रॉन का कोणीय संवेग जो आपका है एच बटा टू पाई का सरल गुणक होता है, तो इसका जो डी है इसका आपका सही आंसर हो जाएगा। आगे देखेंगे अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 48, बोला गया कि एंटी एंटीकोडॉन्स यानी एंटीकोडॉन्स किस में पाया जाता है? यह आपका किस में पाया जाता है? तो आप सब लोग याद रखिएगा T R R N A में पाया जाता है, यानी जो बी है इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 49, बोला गया है कि ओपेरॉन मॉडल प्रस्तावित किया था किसने? ओपेरॉन मॉडल जो है प्रस्तावित किया था किसने? तो ये आपका किया गया था ऑप्शन सी, यानी जैकब तथा मोनोड के, जैकब तथा मोनोड ने किया था, सी इसका आंसर हो जाएगा। इनमें कौन कैंसर के उपचार में प्रयोग आता है? कैंसर के लिए, तो कैंसर के लिए अगर हम देखें तो आपका हो जाएगा option D H G H, H G H, तो इसका आंसर आपका डी सही आंसर हो जाएगा। समूह की एंटीबॉडीज से, समूह की एंटीबॉडीज से एलर्जिक क्रिया प्रारंभ होती है। एलर्जिक क्रिया जो है आपका प्रारंभ होती है, तो ये आपका कहाँ से प्रारंभ होती है? तो आपका हो जाएगा option B I G E. Next question है कि निम्न में से कौन सा अधिकतम पोषक है? यहाँ पे पोषक के बारे में पूछा गया है, तो आप सभी लोग याद रखिएगा यह आपका बाजरा हो जाएगा। क्या हो जाएगा? बाजरा। देखिए बाजरा निम्न रूप में आपका फायदेमंद देखने को मिलता है, एक ऊर्जा प्रदान करता है, यह कोलेस्ट्रॉल लेवल को नियंत्रित करता है, पाचन क्रिया दुरुस्त कर देता है और यह डायबिटीज़ से बचाव भी करता है। तो कहीं ना कहीं आपका बाजरा अच्छा ही होता है। अगला प्रश्न है कि पीसीआर, पीसीआर तकनीक का उपयोग किसका पता लगाने में किया जाता है? तो यह इसका आंसर आपका हो जाएगा H I V, H I V यानी एड्स आपका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक पारिस्थितिकीय तंत्र के जैविक कारक पूछा गया है। एक पारिस्थितिकीय तंत्र के जैविक कारक की अगर हम बात करें तो ये आपका हो जाएगा उत्पादक, उपभोक्ता एवं अपघर यानी अप घटनाकर्ता हो जाएगा। तो आपका यहाँ पे डी है, यही आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दीर्घाकार आवर्त सारणी में किस आवर्त तथा समूह में इलेक्ट्रॉनों की संख्या सबसे अधिक होती है? सबसे अधिक होती है। तो आप सब लोग याद रखिएगा आपका छठवां आवर्त तथा तीसरा समूह यानी जो बी है इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की पारिस्थितिकीय पिरामिड सर्वप्रथम किसने प्रस्तावित किए थे? पारिस्थितिकीय पिरामिड जो है आपका ये किसके द्वारा प्रस्तावित किए गए थे? तो ये इसका हो जाएगा चार्ल्स एल्टन ने। चार्ल्स एल्टन यानी ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला गया है कि वाणिज्यिक प्रपत्र भारत में सर्वप्रथम प्रारंभ किया गया था कब? ये कब आपका प्रारंभ किया गया था? तो उन्नीस सौ नवासी में किया गया था। सी इसका सही आंसर हो जाएगा। आप इसको अच्छे से याद रखिएगा कि वाणिज्यिक प्रपत्र कॉरपोरेट उद्योग हेतु साख का स्रोत होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन किस वर्ष में शुरू किया गया था? ये कौन से वर्ष में शुरू किया गया था? तो ये आपका किया गया था 2005 में। 2005 यानी 12 अप्रैल 2005 को राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन की शुरुआत की गई थी। तो आप इसको अच्छे से याद रखिएगा। अगला है कि अल्प विकसित देशों में किस क्षेत्र में आय की अधिक असमानताएं पाई जाती हैं? आय की अधिक असमानताएं जो है पाई जाती हैं, तो ये आपका हो जाएगा सेवा क्षेत्र। सेवा क्षेत्र यानी ऑप्शन डी। चलिए आगे देखते हैं अगला प्रश्न क्या है कि मूल्य एवं पूंजी नामक पुस्तक के लेखक कौन थे? मूल्य एवं पूंजी नामक पुस्तक के लेखक कौन थे? तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा option D, J R Hicks. J R Hicks यानी डी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मिश्रित अर्थव्यवस्था से तात्पर्य है। मिश्रित अर्थव्यवस्था से क्या तात्पर्य है? चलिए बताइएगा। तो इसका सही आंसर की अगर हम बात करें तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, निजी और सार्वजनिक क्षेत्र का सह अस्तित्व हो, यानी जो सी है इसका सही आंसर हो जाएगा। मिश्रित अर्थव्यवस्था में राज्य अर्थव्यवस्था तथा पूंजीवादी अर्थव्यवस्था दोनों के लक्षण विद्यमान रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कर्क रेखा भारत के निम्नलिखित प्रांतों में किससे होकर नहीं गुजरती है? तो ऑप्शन देख लीजिए, ऑप्शन के हिसाब से आपने आंसर कर ही दिया होगा, जो कि ऑप्शन बी हो जाएगा उत्तर प्रदेश। देखिए आपको पता ही होगा कर्क रेखा आठ राज्यों से होकर गुजरती है। पश्चिम से हम देखेंगे गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा एवं मिजोरम। तो आप आठों को याद रखिएगा। अगला है कि हिमालय में ब्रह्मपुत्र नदी उदाहरण है किसका? ये किसका एक उदाहरण है? तो ये आपका हो जाएगा पूर्ववर्ती अपवाह का एक उदाहरण है, ये इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 64, बोला गया कहवा के कुल विश्व के उत्पादन का 60% से अधिक भाग प्राप्त होता है कहाँ से? जो इसका भाग है ये आपका प्राप्त कहाँ से होता है? तो आपका लैटिन अमेरिका से प्राप्त होता है। एक करेक्ट आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित महानगरों में से किसमें सबसे अधिक जनसंख्या दर्ज की जाती है?
तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी मुंबई, इसका सही आंसर हो जाएगा। आप इसको अच्छे से याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन कि पृथ्वी का सर्वाधिक आयतन और द्रव्यमान पाया जाता है कहाँ में? पृथ्वी का सर्वाधिक आयतन और द्रव्यमान पाया जाता है कहाँ में? तो आप सभी लोग याद रखिएगा, ये आपका मेंटल, मेंटल हो जाएगा, बी सही आंसर हो जाएगा। किस प्रकार की फसलें मिट्टी की उत्प, यानी उत्पादकता बढ़ाती हैं? किस प्रकार की फसलें होती हैं? तो आप याद रखिएगा दाल, दाल आपका हो जाएगा, यानी सी सही आंसर हो जाएगा। देखिए दलहनी फसलें की जड़ों में जैविक पदार्थों जैसे आपका राइजोबियम हो गया, उसके बाद जीवाणु की मौजूदगी से मिट्टी के भौतिक एवं रासायनिक गुणों में प्रभावित परिवर्तन बढ़ा देती है। तो इस प्रकार से आपका दाल हो जाएगा। निम्न में से कौन सा दर्रा सिक्किम में स्थित है? तो सिक्किम का आपको याद ही होगा, जो कि आपका नाथुला हो जाएगा, सी इसका सही आंसर हो जाएगा। और देखा जाए तो जेलेपला दर्रा भी सिक्किम में ही स्थित है। यह गंगटोक एवं लहासा के बीच का मार्ग स्थल है। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 69 कि टोडा जनजाति का आवास, टोडा का यानी टोडा जनजाति का आवास है तो नीलगिरी श्रेणी का, नीलगिरी श्रेणी का। भारत के कौन से राज्य में कोयले का सर्वाधिक भंडार है? भारत के कौन से राज्य में कोयले का सर्वाधिक भंडार है? तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन बी झारखंड। झारखंड में कोयला का अनुमानित भंडार करीबन 80 से 80 716 मिलियन टन देश में सर्वाधिक है। अगला क्वेश्चन है 71, इंदिरा गांधी, इंदिरा गांधी नहर जल आपूर्ति प्राप्त करती है और कूट से सही उत्तर चुन करके इसका आंसर करिए। तो इसका आंसर देखा है तो आपका 1 2 3 हो जाएगा, व्यास, सतलज और रावी हो जाएगा। तो सी ही इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? कौन सुमेलित नहीं है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा कोरबा मध्य प्रदेश, कोरबा मध्य प्रदेश। चलिए आगे देखते हैं, आपका यहाँ पे मिलान करके बताना है तो इसको अच्छे से देख लेते हैं। चलिए मिलाते हैं। देखिए आपका यहाँ पे घाटी नगर दिया गया है, ये आपका चला जाएगा देहरादून, और संगम नगर जो है ये आपका हो जाएगा टेहरी हो जाएगा, और गेट नगर जो है ये आपका हो जाएगा ऋषिकेश, और जो आपका कटक नगर है ये आपका हो जाएगा मसूरी। तो इस प्रकार से आप इसको अच्छे से याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि छत्तीसगढ़ के अधिकांश भाग की विशेषता है। छत्तीसगढ़ के अधिकांश भाग की विशेषता देखा जाए तो ये आपका लाल मिट्टी हो जाएगा, यानी डी जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। विश्व में चांदी का सबसे बड़ा उत्पादक कौन सा है? चांदी का सबसे बड़ा अगर हम उत्पादक की बात करें तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी मैक्सिको। मैक्सिको यानी ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित स्थल रूप एवं अपवर्दन कारकों का शुद्ध युग्म कौन सा है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी यानी ज्यूगेन पवन। ज्यूगेन पवन हो जाएगा, सी सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि वांग यापिंग अंतरिक्ष में चलने वाले किस देश के पहले अंतरिक्ष यात्री थे?
तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी, ऑप्शन चीन हो जाएगा, यानी बी आपका हो जाएगा चीन। नाम से ही आप देख पा रहे होंगे वांग यापिंग लिखा गया है। अगला है कौन सा देश 2022 में संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन कोप ट्वेंटी सिक्स, कोप ट्वेंटी सेवन मेजबानी करेगा? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी, मिस्र हो जाएगा। अगला एक बृहस्पति ट्रोजन क्षुद्रग्रहों का पता लगाने के लिए नासा द्वारा किस मिशन को लॉन्च करने की घोषणा की गई है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा mission Lucy, mission Lucy. Next question है कि कर्नाटक के सात जिले, कर्नाटक के सात जिलों वाले मुंबई कर्नाटक क्षेत्र का नया नाम क्या रखा गया है? तो नया नाम की अगर हम बात करें तो आपका हो जाएगा कित्तूर कर्नाटक, कित्तूर कर्नाटक। तो फ्रेंड्स आप सभी लोग का यहाँ पे एट्टी क्वेश्चन समाप्त हो गया gk का, और जो आपका ट्वेंटी क्वेश्चन ये आपका मैथ और रीजनिंग मिला करके होता है। तो आराम से इसको pdf download कीजिए, रिवीजन छाप के कीजिए क्योंकि टाइम कम है। और आपका देखा है तो आज आपका अपडेट भी आ गया है ऑफिशियल करके, तो देखा जाए तो आपका फिजिकल का भी डेट मई में निर्धारित कर दिया गया है, तो कहीं ना कहीं आपका एग्जाम का डेट बढ़ेगा नहीं, सेम टू सेम एग्जाम का रहने वाला है। तो एकदम अच्छे से तैयारी कीजिए और आप एकदम अच्छे से निकाल पाएंगे मेंस को। तो चलिए मिलते हैं एक नई वीडियो में।